नमस्कार नमस्कार नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है करंट अफेयर बूस्टर के हमारे 19 अक्टूबर वेंसडे के सेशन में। दोस्तों, हमारा जो 18th का सेशन था उसमें छोटी सी प्रॉब्लम ये आ गई थी कि माफी चाहता हूं, थोड़ा सा ऑडियो का दिक्कत यहां पर आया होगा। अब सही है ना? बराबर, ग्रेट। प्यारे दोस्तों, second, yes I am back. तो आप सब सबका स्वागत है 19 अक्टूबर के सेशन में। अब हुआ क्या था कि कल जब हम सेशन ले रहे थे तो जो इंटरनेट है हमारा, वो इंटरनेट की केबल कट हो गई बाहर, और ऐसा कभी होता नहीं है, लेकिन कल हुआ। अब एकदम परफेक्ट है। अगर आज इस तरह की कोई दिक्कत आए या आगे किसी कोई दिक्कत आए तो एक दो मिनट इंतजार कीजिएगा, मैं दूसरे इंटरनेट पे शिफ्ट कर लूंगा। I hope that is clear. तो कल का 18 अक्टूबर का सेशन हमको स्क्रैप करना पड़ा क्योंकि वो बीच में खत्म हो गया था सेशन, हमारे पास कोई चॉइस नहीं थी। आइए आज का काम शुरू करते हैं पूरे जोश के साथ। करंट अफेयर बूस्टर 19 अक्टूबर का काम स्टार्ट हो चुका है। आज की हमारी पहली खबर आपके सामने है। प्यारे दोस्तों, आपने एक गीत सुना होगा, बड़ा खूबसूरत सा गीत है, घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही। तो ये खबर मैं आपको दो पहलू दिखाऊंगा। सबसे पहला आप यहां देख रहे हैं, अमेरिका के राष्ट्रपति ने यह कहा कि भाई पाकिस्तान से खतरा यह है कि उसके पास जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो किसी एक अथॉरिटी के कंट्रोल में नहीं है। There is no cohesion in the nuclear arsenal of Pakistan. समझ में आया आपको? तो ये काफी खतरनाक कमेंट है। और ये बात तो दरअसल पहले भी कई लोग ऐसा बोल चुके हैं कि भाई ये दिक्कत है। अब अमेरिका द्वारा ऐसा कहना तो नेचुरली पाकिस्तान में भी उस चीज को लेकर काफी हलचल मची। उसके तुरंत बाद ये अगला स्टेटमेंट आ गया कि America is confident of Pakistan ability to secure its own nuclear assets. कि ठीक है, हमें चिंता तो थी, लेकिन हमें पूरा कॉन्फिडेंस है कि पाकिस्तान अपने न्यूक्लियर एसेट्स को बहुत अच्छे से सिक्योर कर लेगा। यह समझ में आया आपको? तो अब दो तरह के न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं, ये मैं आपको क्विकली बता दूँ। एक होते हैं स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन्स और दूसरे होते हैं टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स, जिनको हम टीएनडब्ल्यू भी कहते हैं। इन दोनों के बीच का क्या अंतर है, कौन हमें बताएगा? हम तो बता ही देंगे। स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन्स आप एक मिसाइल के ऊपर लगाते हैं और वो मिसाइल जाती है स्पेस में और वो बैलिस्टिक मिसाइल फिर नीचे आती है बुलेट से 10, 15, 20 गुना गति पर, उसको रोक पाना नियरली इम्पॉसिबल होता है, विनाशकारी। लेकिन टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स आमने सामने ही चला दिए जाते हैं 10, 20, 30 किलोमीटर की रेंज पे, तो वो आप अपनी ही धरती पे चलाते हो। समझ में आ गया? क्योंकि दूसरे की सेना घुसाई है अंदर, तो उसको रोकने के लिए आप टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन चलाते हो। और ये बहुत खतरनाक चीज होती है क्योंकि ये मिलिट्री कमांडर जो फील्ड में होते हैं हाथ में होती है। स्ट्रेटेजिक वेपन जो होते हैं वो एक स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के हाथ में होते हैं, तो उसमें पॉलिटिक्स भी इन्वॉल्व होती है, तो वो चीजें स्लो चलती हैं, प्रॉपरली चलती हैं। लेकिन इसमें खतरा ये होता है कि ये मिलिट्री बैटलफील्ड कमांडर के हाथ में है। इन सब खतरों को देखते हुए और पाकिस्तान के भीतर की डायनामिक्स को देखते हुए अमेरिका ने यह कहा था, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान के रिएक्शन आने पर अमेरिका ने अपने स्टेटमेंट को मॉडरेट कर लिया और यह कहा कि हमें इसमें बहुत खतरा नहीं दिख रहा एंड we are sure कि वो लोग इसको सिक्योर कर लेंगे। तो इसमें बेसिकली डर क्या है? इसमें बेसिकली डर यह है कि किसी आतंकवादी समूह के हाथ में या किसी रेनेगेड ग्रुप के हाथ में अगर दो चार न्यूक्लियर वेपन्स चले गए तो वो पूरी दुनिया को होस्टेज बना सकता है और ये एक बहुत बड़ा खतरा है। तो क्या आप हमें बता सकते हैं इस वक्त दुनिया में कितने देशों के पास घोषित परमाणु हथियार? Many countries in the world have declared nuclear weapons. क्या लगता है आपको उन कंट्रीज के नाम भी हमें फटाफट फटाफट बताइए। प्यारे दोस्तों, आप सभी का करंट अफेयर बूस्टर में फिर से स्वागत है। मैं आपको फिर से याद दिला दूँ, कल की 18 की क्लास कैंसिल करनी पड़ी थी क्योंकि इंटरनेट की लाइन ही कट हो गई थी, लेकिन आज कोई प्रॉब्लम नहीं, इसलिए कल का सेशन स्क्रैप हो गया। दूसरी बात, जो भी सेशन बन रहे हैं वो प्लेलिस्ट में पब्लिकली अवेलेबल हैं। हर सेशन जो कंप्लीट होगा प्लेलिस्ट में दे दिया जा चुका है। आप प्लेलिस्ट में सारा रिवीजन कर रहे हैं इस सीरीज का जो भी अक्टूबर में शुरू हुई है। दूसरी खबर बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इसमें दो चीजें एक साथ मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत मजा आएगा आपको। भारत के कानून मंत्री किरण रिजिजू ने एक बहुत ही खतरनाक स्टेटमेंट दिया है कि यह सरकार का काम है कि वो न्यायाधीशों की नियुक्ति करे। और संविधान में लिखा है सेपरेशन ऑफ पावर, और लॉ मिनिस्टर बोल रहे हैं कि हमारी अथॉरिटी होनी चाहिए जजेस को अपॉइंट करनी। इंटरेस्टिंग है ये काफी। एक्चुअली किरण रिजिजू ने यह सेंस कर लिया है कि लोगों में कॉलेजियम व्यवस्था के प्रति गुस्सा है, क्योंकि कॉलेजियम व्यवस्था में डाइवर्सिटी सुनिश्चित नहीं हो पा रही है, केवल एक ही सोशल बैकग्राउंड के लोगों को ज्यादा मौके मिल रहे हैं और किसी जज का बेटा जज बन रहा है या किसी जज का भतीजा जज बन रहा है या परिवार के लोग ही आगे बढ़ते जा रहे हैं हाई कोर्टों में और सुप्रीम कोर्ट में। ऐसा आरोप है कि डाइवर्सिटी बहुत कम बन पाती है और एक एलीट ग्रुप बन गया जो अपने आप को परपेचुएट कर रहा है, और यह आरोप सही भी है और यह खुद सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने भी माना है। किरण रिजिजू का यह कहना कि सरकार को अधिकार होना चाहिए जजेस को अपॉइंट करने का, यह बड़ा इंटरेस्टिंग इशू है। एक्चुअली इसमें खतरा यह है कि फिर सरकार केवल कमिटेड जजेस अपॉइंट करेगी। यूपीएससी की परीक्षा में कमिटेड ब्यूरोक्रेसी पे सवाल आ चुका है। यहां पर कमिटेड शब्द नेगेटिव होता, होता है, यहां पर कमिटेड शब्द पॉजिटिव नहीं होता है। कमिटेड का मतलब है कमिटेड टू द गवर्नमेंट, लेकिन bureaucracy should be committed to the policies of the government and the constitution of India and not the minister. And because the secretary is the secretary to the government and not the personal secretary of a minister. तो कमिटेड शब्द नेगेटिव होता है। और जुडिशरी तो पूरी तरह इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। इसी के लिए भारत की जुडिशरी ने स्वयं 1980s में, क्योंकि इंदिरा जी ने जो करने की कोशिश की थी वाया सर्टन अमेंडमेंट्स इन 1975 एंड 76, उन्होंने संविधान को ही बदल डालने की कोशिश की थी इमरजेंसी में। तो वो कौन सा संविधान था जिसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं? नंबर बताओ कमेंट हेड में, विच नंबर ऑफ अमेंडमेंट जिसने संविधान को ही बदल डालने का प्रयास किया था, जो बाद में सब रिवर्स हो गया था। जनता पार्टी सरकार ने रिवर्स कर दिया था, सुप्रीम कोर्ट ने भी रिवर्स कर दिया था। तो इसलिए भारत की सुप्रीम जुडिशरी ने 1980 और 90 के दशक में तीन अलग-अलग थ्री जजेस मामलों में डिसीजन देकर कॉलेजियम बनाया कि चीफ जस्टिस और उसके बाद के चार पांच लोग मिलकर सब तय करेंगे हाईकोर्ट में कौन कहां होगा, ट्रांसफर कहां होगा, सुप्रीम कोर्ट में अगला जज कौन होगा, वगैरह वगैरह वगैरह। तब से कॉलेजियम चल रहा है। मोदी सरकार एनजेएसी का कानून 2015 में लाई थी, जिसको जेएस खेहर की बेंच ने, जस्टिस चीफ जस्टिस, उन्होंने स्क्रैप कर दिया कि यह सुप्रीम कोर्ट के कार्यालय और बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन के खिलाफ है। तो क्या आप हमें बता सकते हैं बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन क्या है और यह सबसे बड़ा कौन सा कानूनी मुकाबला हुआ था जिसमें बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन का इवोल्यूशन हुआ था? अब अगर आप मेरी ओपिनियन मांगें कि यह आखिर फिर अगर कॉलेजियम भी अच्छा नहीं है और हम सरकार को भी नहीं चाहते कि जजेस अपॉइंट करें, नहीं तो वो तो सरकार के प्रति कमिटेड होंगे, संविधान के थोड़ी होंगे, तो फिर सही व्यवस्था क्या है? मुझे ऐसा लगता है कि मेरी ओपिनियन है, आप इसके ऊपर अपना कमेंट दे सकते हैं। टोटल जो एक ऑटोनॉमस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बने, जजेस appointment body for Supreme Court and, uh, higher court, मतलब all the high courts and Supreme Court. Lower judiciary के लिए जो ट्रायल कोर्ट सबॉर्डिनेट होते हैं उनके लिए तो हर स्टेट का अपना एंट्रेंस एग्जाम और अपना प्रोसीजर सेट है, वो एक अलग चीज है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के लिए एक बॉडी बने जिसमें 70% हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस हों तय करने के लिए कि क्या नाम होंगे, बाकी 30% में सरकार के मंत्री हों, आईएएस ऑफिसर हों, इंडिपेंडेंट नागरिक हों, जूरिस्ट हों, और जितने भी जजेस के नाम उसमें फ्लोट हों वो सबकी पब्लिक द्वारा वेटिंग भी होनी चाहिए। तो we should know Who are these people, ये किस बैकग्राउंड से आए, इन्होंने क्या क्या जजमेंट दिए, जनता को पता होना चाहिए, ताकि सारे रॉटन एप्पल उसी स्टेज पे पकड़ में आ जाएं और उसके बाद बैठ के मंथन हो और अपॉइंटमेंट हो। स्वतंत्रता ऐसी ही सुनिश्चित, अदरवाइज फिर वो कमिटेड हो जाएगा। ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया अच्छे से, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, समझ में आ रहा है मैं जो पढ़ा रहा हूं। दूसरा है यूनिफॉर्म सिविल कोड। ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला चल रहा है, आप सभी जानते हैं। Directive principle of state policy में अनुच्छेद 44 में हमारे संविधान में लिखा है कि सरकार प्रयास करेगी कि एक दिन यूनिफॉर्म सिविल कोड आए। अब पॉलिटिकली ये बहुत रिवॉर्डिंग मुद्दा है, लेकिन सरकार ने अभी सुप्रीम कोर्ट को जो बोला है वो ये कि आप हमें आदेश नहीं दे सकते कि यूसीसी बनाओ। मतलब सरकार कदम पीछे खींच रही है, अगर आप समझते हो basic English. The court cannot pronounce a mandamus telling the parliament to make a law for UCC. We will decide what is to be done. आप समझ रहे हैं, मतलब सरकार पीछे हट रही है यूसीसी बनाने से। आपको दोनों मुद्दों पर पॉपुलेशन कंट्रोल बिल और यूसीसी, सरकार ने ऑफिशियल एफिडेविट देके सुप्रीम कोर्ट को बोला है फर्टिलिटी रेट गिर के 2.0 हो गया है और अभी ऐसा कोई पैनिक नहीं है, ये सरकार ने इस साल कहा है। और यूसीसी को लेकर सरकार ने ये, इनफैक्ट लॉ कमीशन में जस्टिस चौहान वाला जो कमीशन था वो ऑलरेडी ये बोल चुका है कि भारत में यूसीसी कर पाना पॉसिबल ही नहीं है, it is neither possible nor feasible, क्योंकि जितनी भी आपकी ट्राइब्स हैं भारत की, सबके अपने अपने कानून अलग अलग हैं। भारत में ऐसी हजारों जनजातियां हैं जिनके मैरिज के, डिवोर्स के, एलिमनी के, मेंटेनेंस के, एडॉप्शन के सारे उनके तौर तरीके अलग और उसकी कहीं लिस्टिंग भी नहीं है। तो पहले वो लिस्टिंग करो, फिर उसमें कॉमनैलिटी ढूंढो, नहीं तो वो सब भाग भाग के आएंगे फंडामेंटल राइट के हनन का, तो सरकार तो केसेस में उलझ जाएगी। तो ये मामला इतना सीधा है नहीं जितना लोग समझते हैं इसको। I hope आपको ये पूरा क्लियर हो गया। यस और नो तो एक बार ठोको ताली बोलो करके दिखाएंगे। प्यारे दोस्तों, डॉलर जो है बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है और हिंदुस्तानियों का दिल डूबता ही जा रहा है, डूबता ही जा रहा है, डूबता ही जा रहा है। लेकिन मेरे प्यारे हिंदुस्तानों, हिंदुस्तानियों, भाइयों, बहनों, मित्रों, मैं आपको एक चीज बता दूं, अपने दिल को संभाल के रखूं, क्योंकि दिल तो यूरोप में भी सबके डूब रहे हैं, अफ्रीका में तो बहुत बेहतरीन तरीके से डूब रहे हैं, सभी के डूब रहे हैं, क्योंकि डॉलर सबके सामने ही महंगा होता चला जा रहा है। हाँ, भारत की अपनी दूसरी बहुत सारी समस्याएं अब खड़ी होने वाली हैं, लेकिन सारी दुनिया की करेंसीज गिर रही हैं और भारत भी आज ऐतिहासिक स्तर पे गिर के 83 को पार कर गया। एक बार किसी महापुरुष ने कहा, कहा था कि ये डॉलर नहीं चढ़ता है, रुपया नहीं गिरता है, दिल्ली में बैठी सरकार की इज्जत गिरती है। तो ये 83 तक आ चुका है। इसके क्या प्रभाव होंगे, क्या दुष्प्रभाव होंगे? हमारे सारे इंपोर्ट्स महंगे होने वाले हैं, लेकिन हमारे एनआरआई और हमारी IT companies बल्ले बल्ले शावा शावा, क्योंकि अब आप अपने एक्सपोर्ट्स पे उतना ही ज्यादा कमाओगे, एक डॉलर आपको ज्यादा रुपया लाके देगा। तो भारत में IT companies, exporters और एनआरआई जो बाहर बैठे रहते हैं उन सबकी ऐश हो गई है, बैठे बिठाए उनका पैसा ज्यादा वैल्यू का हो गया है और इंपोर्टर बेचारे बैठ के रोएँगे क्योंकि उनकी तो हालत खराब होगी। दूसरा, वो सारी कंपनियाँ रोने वाली हैं जिन्होंने डॉलर में लोन उठा रखे हैं, अब उनको उतना ही ज्यादा चुकाना है तो बहुत दिक्कत होने वाली है। उसके अलावा मैक्रो इकोनॉमी पे बहुत से असर आते हैं। आरबीआई सौ अरब डॉलर खर्च करके रुपए को यहाँ तक मेंटेन करके रखा है, लेकिन आज थ्री के साइकोलॉजिकल फिगर के नीचे गया, उस पे से मैं आपको यह कह सकता हूँ कि एक बहुत सीधी सी बात यह है कि आरबीआई बहुत ज्यादा इंटरवेंशन नहीं करेगा और शायद रुपया 85, 86, 87 तक जाने देगा। उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको बिल्कुल साफ बताऊँ, इकोनॉमी के फंडामेंटल्स के हिसाब से ये सब जो चल रहा है सप्लाई डिमांड का खेल, पर भारत में क्या है, ये चीजें पूरी तरह से पॉलिटिसाइज्ड डिबेट है। 2012-13 में पिछली सरकार की अच्छी कुटाई हुई थी, तो अब इस सरकार की हो रही है, क्योंकि अल्टीमेटली समय का पहिया तो घूमता है ना, कोई बच के थोड़ी जाएगा। The wheels of time will grind slowly but they grind very fine. I hope आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ, समझ में आ गया आपको अच्छे से। ये है पूरी पूरी बात। Anand Raj ji, CA booster premium हमारा बंद हो चुका है। CA Booster प्रीमियम हमने बहुत समय पहले ही बंद कर दिया था, केवल पावर ऑफ टेन ही अभी चालू है उसमें, और ये फ्री सेशन है, ये तो आपके लिए हैं, तो ये आपको पूरी तरह से क्लियर। अब मुझे एक बात कमेंट थ्रेड में सभी सभी बच्चे फटाफट बता दीजिए कि डॉलर के बढ़ने से, रुपए के गिरने से और क्या-क्या दो तीन प्रभाव होंगे। मैंने आपको तीन बड़ी चीजें बता दी, आपके लिए काम की है। इसके अलावा क्या होंगे बताएँगे। अच्छा, आज का PDF डाउनलोड कर देना, लिंक नीचे रहेगी, ये एक एक न्यूज को पढ़ लेना। बहुत केयरफुली कंपाइल करके मैं आपके लिए दस अखबार स्कैन करके लाता हूँ, यूज करना। अगली बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है भारत में रिन्यूएबल एनर्जी और पावर जनरेशन की। इसके ऊपर बहुत क्वेश्चंस बनते हैं। आज की तारीख में भारत में टोटल पावर कैपेसिटी है 405 गीगावाट। यह है हमारी इंस्टॉल्ड पावर कैपेसिटी, मतलब हम इतना बना सकते हैं। कितना बनाएँगे किसी गिवन मोमेंट पे वो एक अलग बात है, लेकिन यह स्थापित विद्युत क्षमता है। समझ में आ गया? तो अगर आपसे कोई पूछे भारत की टोटल इंस्टॉल कितनी है तो क्या बोलोगे बेटा? 405 गीगावाट। उसमें ध्यान रखना सबसे ज्यादा है कोयला 204 गीगावाट, मतलब 50% भारत की ऊर्जा हमारी ब्लैक एनर्जी है, जो भयानक गाढ़ा काला धुआँ निकलता है, और हम उससे बच नहीं सकते अगले 10 साल, क्योंकि यही है thermal energy is more than 50% of India power capacity, जो पर्यावरण के लिए घातक है। लेकिन हमसे 5 गुना ज्यादा तो चाइना की है, तो इसमें उतने बड़े क्रिमिनल नहीं है। और हमने हमारा रिन्यूएबल एनर्जी काफी बढ़ा के 116 गीगावाट की स्थापित क्षमता बना ली है।
अब उस रिन्यूएबल एनर्जी में क्या-क्या है वो आपके सामने है। फरवरी आप ये आपके सामने पूरा डेटा मैं दिखा रहा हूँ। इसमें आपको दिखेगा सोलर सबसे आगे है, उसके बाद विंड पावर है, फिर बगैस है, स्मॉल हाइडल है, बायोमास है इत्यादि। और ये आपके सामने latest all India power generation. याद रखना पावर जनरेशन और इंस्टॉल्ड कैपेसिटी दो अलग-अलग चीज होती हैं। बात समझ में आ रही है आपको? आ, बहुत अच्छे अच्छे आंसर लोगों के आ रहे हैं, मुझे अच्छा लग रहा है। सब लोग एक दूसरे की हौसला अफजाई करें, कमेंट थ्रेड में अच्छे से पार्टिसिपेट करें, वो बहुत जरूरी है। जरा मुझे लपक के बता दो बेटा, अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट कौन है और फेडरल रिजर्व के चेयरमैन कौन है? अमेरिका का सेंट्रल बैंक है फेडरल रिजर्व, उसका जो बॉस है उसका नाम बताओ और अमेरिका की उपराष्ट्रपति का नाम बताओ। समझ में आया? 2024 में तो बाइडन या बाइडन के जो भी होंगे उत्तराधिकारी, और सामने हमारे फेवरेट डोनाल्ड ट्रंप तो आएँगे ही। I'm the best. I'm gonna win 2024 Modi, great God, Xi Jinping. I'm gonna rock the world. I know more about it than anybody else does. International solar alliance की अगली सभा भारत में हुई और भारत फिर से इसका प्रेसिडेंट नियुक्त हुआ और फ्रांस इसका को प्रेसिडेंट नियुक्त हुआ। भारत और फ्रांस ने, नरेंद्र मोदी और फ्रांसवा ओला ने आईएसए की स्थापना की थी। समझ में आ गया आपको? और अगली सभा में यह हुआ है। भारत की तरफ से यह कहा गया है कि हम जो ग्लोबल सोलर ग्रिड बनाना चाहते हैं, एक्चुअली बहुत एम्बिशियस है भारत का प्रोजेक्ट, पूरी दुनिया को कनेक्ट कर दो सोलर ग्रिड से। इसलिए पहले उन्होंने ट्रॉपिकल कंट्रीज, सनशाइन कंट्रीज को जोड़ा था, अब वो सारी कंट्रीज को जोड़ने के लिए आईएसए तैयार है। आईएसए का हेड ऑफिस कहां बेटा भारत में बताओ? बॉम्बे में है, कैलकाटा में है, चेन्नई में है, मथुरा में है, कश्मीर में, श्रीनगर में है या गुड़गांव में है? कहां है जरा कमेंट में बता दो। तो इसमें उन्होंने वो सारे इश्यूज आइडेंटिफाई किए हैं कि दूसरे देश क्यों नहीं इसमें आगे बढ़ पा रहे हैं, और यह अच्छी बात है। अगर ऐसा होता है तो क्लाइमेट चेंज के साथ हमारी लड़ाई में हमें बहुत फायदा होगा। I hope this is absolutely clear to everyone. प्यारे दोस्तों, आगे चलते हैं अगली खबर पे। निर्मला सीतारमन मैडम अभी अमेरिका गई थी, उन्होंने वहाँ प्रेस मीट में लोगों को भौचक्का कर दिया जब उन्होंने एक बात यह कही कि भारत न केवल 5G डोमेस्टिकली लॉन्च कर रहा है, बल्कि भारत 5G का टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन पूरी दुनिया को एक्सपोर्ट करने के लिए तैयार हो चुका है। यह बात आज के पहले किसी ने नहीं कही। और इंडिया कभी भी टेलीकॉम टेक्नोलॉजी एक्सपोर्टर रहा ही नहीं। 2G हो, 3G हो, 4G, हम इंपोर्टर रहे हैं। 5G में हमारी टक्कर नोकिया के साथ है, सीमेंस के साथ है, एरिक्सन के साथ है। चाइना का हुआवे तो बहुत हद तक अभी नुकसान में है, अमेरिका ने उसको कुचल दिया।
ये सब एस्टेब्लिश पेयर हैं 5G telecom hardware के। निर्मला सीतारमन ने अमेरिका में पब्लिक में घोषणा की है प्रेस में कि हमारी कंपनियाँ 5G technology export करेंगी। उसका पूरा एनालिसिस यहाँ पर है, इस पे क्वेश्चन बिल्कुल बन सकता है। इस खबर में यह विश्लेषण आपको मिलेगा जब आप इसको पढ़ेंगे कि किस प्रकार ओपन रेडियो एक्सेस नेटवर्क, ये फुल फॉर्म याद रखना, ये बिल्कुल पूछेंगे बेटा एग्जाम में, 5G अब जैसे जैसे गर्माता जा रहा है तो ये चीजें भी गर्माती जाएँगी। ओपन रेडियो एक्सेस नेटवर्क की मदद से एक ओपन सोर्स सॉल्यूशन बनाया जा रहा है और इसके लिए भारत की रिलायंस ने बहुत पैसे लगाए हैं और बाकी कंपनियाँ भी, एयरटेल हो, वो सॉफ्टवेयर कंपनियों से टाई अप करके सॉल्यूशंस बना रही हैं। और फाइनेंस मिनिस्टर का ऐसा मानना है कि हमारी कंपनियाँ कुछ महीनों में दुनिया भर में 5G technology export करने लगेंगी। हालाँकि इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स का कहना है कि यह बहुत कठिन काम है क्योंकि अभी अभी पूरा रोल आउट इंडिया में हुआ नहीं है, होने के बाद स्टेबल अभी हुआ नहीं है और एक्सपोर्ट्स की फेज उसके बाद आएगी। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग खबर है, मैंने सोचा मैं आपको ये बता दूँ। तो मुझे बताइए आप में से कितनों ने अभी तक 5G experience किया है? बताइए कितनों ने अभी तक 5G experience कर लिया है, यूज कर लिया है, कर रहे हैं? कितनों को 6G के बारे में पता है? और इसके अंदर ये 2G, 3G, 4G, 5G, 6G में G होता क्या है ये भी बताइए। और एक सवाल, सभी लोग इसका जवाब जरूर दें जब आप आते हैं अटेंड करने, जोश के साथ पार्टिसिपेट करो यार, मजा आता है उसी में, नहीं तो लाइव क्यों करें फिर हम। देखो 5G से फायदा क्या होगा मुझे बताओ, मैं बिल्कुल सरल मासूम सवाल पूछ रहा हूँ, आपको क्या लगता है? अब है ना हायर स्पीड मत बोलना यार, 4G की स्पीड मतलब ठीक है, एक मूवी जो है वो 60 सेकंड में डाउनलोड होती है, वो 60 की जगह 5 या 10 में होगी, उससे क्या फर्क पड़ जाएगा? एक आम आदमी के लिए 5G से क्या होगा, थोड़ा मुझे सोच के बताओ। मजा आपके आंसर्स और एक दूसरे से हम सीखेंगे। सवाल पूछने के पीछे का लॉजिक ये होता है। समझ में आया? बताइए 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 बताइए। कुछ लोग बोल रहे हैं सर इसमें जी मतलब जीनियस। बिल्कुल पार्ले जी का बिस्कुट आज तूने बहुत पूरा पैकेट ही सूद दिया बेटा, मेरे को ऐसा लगता है। आज की हमारी छठी खबर बड़ी इंटरेस्टिंग है। छठी खबर कहती है Mercer CFS global pension index, क्योंकि एग्जामिनर्स को इंडेक्स पूछने में बहुत मजा आता है। भारत का rank Mercer CFS global pension index में 44 में 41 आया है। ये इसलिए आया है क्योंकि भारत में 90% नौकरी पेशा लोग इनफॉर्मल सेक्टर में काम करते हैं, प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं, जिसमें किसी भी तरह का पेंशन कमिटमेंट नहीं होता है। अमेरिका की बड़ी बड़ी कंपनियों में और भारत की बड़ी प्राइवेट कंपनियों में एक बहुत बड़ा फर्क है। अमेरिका में pension is compulsory for private sector, इंडिया में नहीं है। हमारी प्राइवेट कंपनियों का बहुत बड़ा मुनाफा इससे आता है कि उनको एम्प्लॉइज को नौकरी से हटाने के बाद या रिटायरमेंट के बाद पेंशन नहीं देनी होती है। अमेरिका में देनी होती है कंपलसरी। इस वजह से भारत का रैंक कम है। मैंने आपको रैंक भी बता दिया, कम क्यों है वो भी बता दिया। I hope आपको दोनों चीजें समझ में आ गई। यस और नो कंफर्म करो बेटा। एग्जाम के लिए याद रख लेना, बिल्कुल पूछेंगे पेंशन इंडेक्स और क्यों कम है और इसको कैसे सुधारें वो भी। बिल्किस बानो का मामला बहुत ही विकृत मामला सामने आता जा रहा है। किसी भी महिला के साथ 11 बलात्कारी इस तरह से हरकत करें और फिर वो छूट जाएं, उनको रेमिशन मिले, जिसमें तकनीकी बहुत सारे इश्यूज सामने आ गए हैं। तकनीकी इशू एक ये सामने आया है कि ये पूरा मामला महाराष्ट्र में चला था और रेमिशन के कानून कहते हैं कि वही कोर्ट और वही अथॉरिटी रेमिशन देगी जहां केस चला था, लेकिन रेमिशन दे दिया गुजरात वालों ने, पहली बात। दूसरी बात यह समझ में आती है कि इससे जुड़े मैक्सिमम लोगों ने मना किया था रेमिशन देने के लिए, क्योंकि इन 11 लोगों का अपराध जघन्यतम श्रेणी में आता है, लेकिन होम मिनिस्ट्री ने हां कर दिया। तीसरी बात, ये लोग पिछले 14 साल में इतने दिन जेल के बाहर रहे हैं, पेरोल पे और फरलो लीव्स पे। मतलब 14 में से 3 से 4 साल हर आदमी जेल के बाहर रहा है छुट्टी मनाते हुए परिवार के साथ। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। उसके बाद एक चीज और सामने आई है कि इनमें से एक आदमी ने बाहर आके एक दूसरी महिला के साथ फिर से दुराचार कर दिया। आप बात समझ रहे हैं? तो ये मामला बड़ा गड़बड़ है और ये भारत की पूरी न्याय प्रणाली, न्याय तंत्र पे सबसे बड़े सवाल उठाता है कि क्या ऐसे लोग बाहर समाज में घूमने चाहिए। अब ये जजमेंट समाज का है, ये आपका जजमेंट है, आप जैसा चाहेंगे समाज और देश ही बनेगा। तो मैंने इसके जो टेक्निकल एस्पेक्ट्स थे आपको बता दिए, बाकी जैसी जिसकी सोच। आठवां खबर ये हमने कल कवर की थी जब हमारा सेशन क्रैश हो गया इंटरनेट की वजह से। आज तो ऑडियो विजुअल एकदम मस्त चल रहा बिड़ू। ये खबर मैं फिर से इसलिए बता रहा हूं कि अगर आपने मिस कर दी, दो तीन चीजें समझ लो। भारत के इतिहास में पहली बार मोदी सरकार नैनो फर्टिलाइजर लाई है। नैनो फर्टिलाइजर यानी इसका एक एक दाना ten to the power minus nine metre के स्केल का पार्टिकल होता है, है। और नैनो टेक्नोलॉजी के बेसिक्स में हमने पढ़ा हुआ है कि नैनो स्केल पे मैटर का बिहेवियर एकदम बदल जाता है। भाई जैसे ये हमारी मैक्रो स्केल है, है ना, सेंटीमीटर, मीटर, फीट, लेकिन नैनो स्केल पे क्या होता है, ऑब्जेक्ट्स में क्वांटम बिहेवियर आ जाता है और उनकी प्रॉपर्टीज बदल जाती है। तो हमने नैनो यूरिया क्यों बनाया, ऐसा क्या मिल जाएगा हमको? इसको बनाने वाली कंपनी इफको का कहना है कि ये नैनो यूरिया बहुत कम मात्रा में पत्तियों के भीतर सीधे घुस पाएगा स्प्रे होने से, जिसकी वजह से इसकी मात्रा भी बहुत कम लगेगी और इसकी वजह से खर्चा कम होगा, सब्सिडी घटेगी। आपको सारी बात समझ में आ रही है।
यस और नो? यूनिवर्सिटी ऑफ पवन या यूनिवर्स ऑफ पवन बोल रहे हैं, सर ये बीड़ू क्या होता है, ये बीड़ू कौन है? अरे भिड़ू अपन है ना, भिड़ू तुम्हारा दोस्त है, पार्टनर बैठा इधर, टेंशन लेने का नहीं भिड़ू, अपन तुम्हारे साथ रहे भिड़ू। क्या तुम जैकी श्रॉफ को नहीं जानते? कान में रहते हुए लज्जा आनी चाहिए तुम्हें खुद पे यार, क्या कर रहे हो भैया? भारत सरकार ने दूसरा एक और काम किया है, सारे फर्टिलाइजर बैग पे कॉमन ब्रांडिंग कर दी और जो कंपनी बनाएगी उसका नाम नीचे, और इन सब का नाम हो गया पीएमबीजेपी, भारतीय जन उर्वरक परियोजना। एक पीएमबीजेपी ऑलरेडी चल रहा है, भारतीय जन औषधि परियोजना। और भारत के इतिहास में पहली बार कोई सरकार इसका रेट इतना है, मैं इतनी सब्सिडी दे रही हूँ, रिटेल प्राइस इतना है, तो तुम लोग इतनी सब्सिडी प्राप्त कर रहे हो, ऐसा आज, आज तक किसी सरकार ने किसी को बोला नहीं है। ये कैसा है पता है कि आज मैं गरीब आदमी हूँ, राशन की दुकान पे जाता हूँ और राशन वाला मुझे बोलता है इसका ओरिजिनल दाम इतना है, इकोनॉमिक प्राइस इतनी है, कैरिंग कॉस्ट इतनी है, मैं तुम्हें इतने में दे रहा हूँ, तो तुमने अभी इतनी सब्सिडी ली। मजेदार है ये बहुत, नागरिकों को बता बता के। लेकिन सब्सिडी आई कहाँ से? जो टैक्स हमने भरा उसी से तो सब्सिडी। एक सौ दस रुपए का पेट्रोल जो मैं खरीद रहा हूँ वही तो घूम के मेरे पास ऐसे आ रहा है, उसी का टैक्स। जो गरीब से गरीब आदमी पार्ले जी का पैकेट दस रुपए का खरीदता है, जीएसटी भरता है, वही जीएसटी तो घूम के ऐसे आ रहा है। सब्सिडी सरकार पैसे छाप के थोड़ी दे रही है, आपके मेरे टैक्स के पैसे से। भारत में सौ प्रतिशत लोग टैक्स देते हैं। गरीब से गरीब आदमी जीएसटी दे रहा है, पेट्रोल पे टैक्स दे रहा है, टोल टैक्स दे रहा है। आपको बात समझ में आई? तो इस धोखे में मत रहना कि भारत में केवल इनकम टैक्स ही एक टैक्स है। अरे भैया इनडायरेक्ट टैक्सेस ज्यादा है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स है पब्लिक पॉलिसी के। तो इसमें विज्ञान भी था, नैनो, और उसके अलावा सब्सिडी वाले इश्यूज भी थे। तो मैंने सोचा बस अब ये सब एग्जाम में पूछेंगे तो आप ध्यान रखना, वन नेशन वन फर्टिलाइजर में कॉमन ब्रांडिंग होगी वगैरह। अब इसमें न्यूट्रिशन वाले इश्यूज हैं वो अलग हैं, उसका समय नहीं इतना पढ़ाने का। प्यारे दोस्तों, चौदह नवंबर से मेरी अगली बैच आ रही है। आज के आज इसकी जानकारी लें, कमेंट थ्रेड में इसकी लिंक आपको मिलेगी। Powerpack Course की हमारी ये बैच बहुत शानदार बैचेस इसकी निकल चुकी हैं। अगली बैच चौदह नवंबर से है। बहुत ही रीजनेबली प्राइस और बहुत पावरफुल प्रोग्राम है। हमारी टीम से बात करें, Enrol करें। 14 नवंबर से शाम को सात बजे बैच शुरू होगी। अनबीटेबल फीचर से पूरा कोर्स एंड टू एंड मैं हैंडल करता हूँ। आप आइए, जुड़िए, पढ़िए, मजा आएगा। यूएनडीपी की पॉवर्टी रिपोर्ट आई है कि भारत में पॉवर्टी कितनी कम हुई, और यह है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी। याद रखना, इसमें सिर्फ इनकम नहीं होती, इसमें दस पैरामीटर होते हैं बेटा। Nutrition, child mortality, years of schooling, school attendance, cooking fuel, sanitation, drinking water, बिजली, हाउसिंग, असेट्स। और इस सबके ऊपर यूएनडीपी का कहना है कि भारत ने गरीबी कम करने में सफलता हासिल की, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। यूएनडीपी कहता है कि अलग-अलग टाइम पीरियड्स में अलग-अलग मात्रा में भारत ने गरीबी कम की, कभी इतने करोड़ कम हुए, कभी उतने करोड़ कम हुए, और ये मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में कमी हो रही है, तो ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन कोविड ने सब कुछ रिवर्स गियर में डाला है और इसलिए आने वाले समय में सरकार के लिए चुनौतियाँ पहले से बढ़ गई हैं। दसवीं खबर एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। पहली बात तो ten biggest cats in the world, आप ये याद रखना, ये कहीं आपको काम आएगा। आपको ये अच्छे से पता होगा कि लायंस और टाइगर्स में एक बड़ी विचित्र चीज ये होती है कि जब कोई मेल किसी फीमेल से मेटिंग करता है तो उस समय वो उसके पहले से मौजूद बच्चों को जान से मार देता है, क्योंकि वो माँ अगर उसके बच्चे छोटे हैं तो मेटिंग नहीं करती है। तो ये मेल टाइगर या मेल लायन को अपनी अपनी सोसाइटी में पता होता है कि मुझे पहले बच्चों को मारना है। तो भारत की ये जो फीमेल टाइगर्स हैं इनके बारे में अब ये पता है कि ये इनका बिहेवियर चेंज हो गया है और अपने बच्चों के सर्वाइवल के लिए ये मेल्स के साथ मेटिंग करने को तैयार हो जाती हैं, मना मना नहीं करती, जो बायोलॉजिकली पॉसिबल नहीं लगता है। ये एक बहुत ही जबरदस्त खबर है, एक्चुअली एवोल्यूशन इन एक्शन हम इसको कह सकते हैं। आपको बात समझ में आ रही है? तो ये खबर बड़ी अजीबोगरीब है, मैं इस पे आगे और कवर करूँगा, लेकिन आज के लिए मेरे ख्याल से इसको यहीं छोड़ते हैं और ये बिग कैट्स आपके सामने हैं। शी जिनपिंग अभी सत्ता में फिर से आ रहे हैं और इसलिए चाइना ने अपनी जीडीपी की क्वार्टरली डेटा का रिलीज अभी रोका है। एक बात बिल्कुल समझ लीजिए, जीरो कोविड की विनाशकारी नीति के कारण चाइना का इकोनॉमिक ग्रोथ इस साल एकदम से गिर गया है। इसका यह मतलब नहीं कि चाइना कोलैप्स हो गया, 18 ट्रिलियन की इकोनॉमी है, रहेगी, लेकिन जीडीपी ग्रोथ इस साल बहुत ही तेजी से चाइना का गिरा है और अभी डेटा रिलीज नहीं हो रहा। तो we will wait and watch क्या होता है। ये एक न्यूज अच्छी है, इजी है, इसलिए इसको देख लेना। भारत सरकार का यह मानना है कि 5G telecom, हजारों भारत में जो स्कीमें चलती हैं गरीबों के लिए, उन स्कीमों की डिलीवरी को भी तेज करेगा, इफेक्टिव करेगा, जिसमें सारी स्कीमें शामिल। Telecom integration in government subsidy distribution का ये बहुत अच्छा उदाहरण है। आज का सेशन हमारा थोड़ा लंबा लंबा जा रहा है क्योंकि हम कल की भी कई चीजें कवर कर रहे हैं। बाकी मेरे सारे सेशन एग्जैक्टली 25 मिनट्स होंगे, ये ध्यान रखिएगा।
एग्रीकल्चर की आपको दो खबरें फटाफट दे दूँ। रबी की फसल बोने का समय आ गया है और फसल बोने के पहले भारत में मिनिमम सपोर्ट प्राइस अनाउंस होती है। तो वीट पल्सेस मस्टर्ड की अनाउंस हो गई है। सरकार का कहना है कि हम बहुत अच्छे से इसको बढ़ा चुके हैं, इससे किसानों का फायदा होगा। और एक्चुअली किसान आंदोलन खत्म हुआ था तो सरकार ने कमेटी बना के इसको कॉन्स्टिट्यूशनली लीगली मैंडेटरी करने का वादा किया था, एटलीस्ट कहा तो था, लेकिन वो हो नहीं पाया। खैर, उन्होंने बढ़ा के रबी सीजन का किया। तो भारत में कृषि के तीन सीजन होते हैं। कमेंट थ्रेड में सारे बच्चे जरा मुझे फटाफट बता दो कौन से तीन सीजन होते हैं भारत में कृषि के, फटाफट बताओ। और, और उनको क्या कहा जाता है। जैसे मैंने अभी रबी के लिए आपको बोला कि भाई ठंड के समय में इसकी बुआई होगी और आगे फिर उसकी कटाई होगी मार्च अप्रैल में। उसके बाद कौन सा सीजन, उसके बाद मानसून सीजन को, तीनों सीजन के नाम बता दो जरा लपक के। पंजाब और उत्तर भारत के पैडी स्ट्रॉ फॉर्मेशन इस साल ज्यादा होने से स्टबल बर्निंग और एनसीआर में पॉल्यूशन का प्रॉब्लम ज्यादा आएगा। यह प्रॉब्लम अभी सरकारें सुलझा नहीं पाई हैं, धीरे धीरे कम हो रहा है, एकदम से जीरो नहीं हो रहा है। पांच छह साल लगेंगे स्टबल बर्निंग खत्म करने में। वो मशीनें एकदम से यूज नहीं हो पा रही हैं, हैप्पी सीडर हो या सीआरएम मशीन्स हो, और उनको बायो कंपोस्टिंग करना भी इतना इजी नहीं हो पा रहा है। It's taking time, लेकिन धीरे धीरे होगा। राजनाथ सिंह जी ने बड़ा इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट दिया है कि भारत में बहुत सारा ऐसा मीडिया है, बहुत सारे ऐसे एनजीओ हैं और जो पिटीशन लगा देते हैं जुडिशरी में और भारत के खिलाफ काम करते हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है, भारत के रक्षा मंत्री द्वारा ऐसा कहना, ये आप सबको पता होना चाहिए। तो भैया खरीफ की फसलें होती हैं जिनको मानसून फसल कहते हैं, रबी की, की फसल होती है जिनको विंटर कहते हैं, और तीसरी होती है जायद की फसलें जो इनके बीच होती है, जिनको ज्यादा पानी की जरूरत ऐसा नहीं होती, आप इरिगेशन से काम चला दो। उसमें खरबूजा, तरबूजा, ककड़ी ये सब आती है, तो किसानों को अच्छी इनकम देके जाती है। आज के लिए हमारा ऐसे तैयार है, why stocks do not reflect bad news. दुनिया में इकोनॉमी में ऐसा सत्यानाश नाश हो रखा है, भारत के रुपए का सत्यानाश हो रखा है, लेकिन हमारे स्टॉक मार्केट में बहुत सारे स्टॉक्स बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। अगर ये चीज आपको भी आश्चर्यचकित करती है तो इस ऐसे में आपको आंसर मिलेगा। हर सेशन में एक ऐसे में दे रहा हूं, ये आपके पढ़ने के लिए है। और आज के हमारे चार एडिटोरियल्स, चौथे एडिटोरियल में बहुत अच्छा, भारत में हेल्थ सिस्टम का रेगुलेशन अच्छा क्यों नहीं है जब भारत में फाइनेंशियल सिस्टम का रेगुलेशन इतना अच्छा है। भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल का रोल आउट और एडॉप्शन का रेट इतना स्लो क्यों है? क्या लगता है आपको? आज जिस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ड्रोन्स का इस्तेमाल वॉर में हो रहा है, दस साल बाद कहीं ऐसा नहीं हो कि बॉर्डर पे सिपाही ही नहीं हो, आज हमारे सारे वॉर्स में सिपाही सिपाही से लड़ते हैं। 10, 15, 20 साल में ऐसा हो जाएगा कि भारत पाकिस्तान की बॉर्डर पे रोबोट खड़े होंगे। तो फिर न्यूज कैसी आएगी रात को? आज भारत के 15 रोबोट्स ने पाकिस्तान की सेना में घुस के उनके 35 रोबोटों की धज्जियां उड़ा दी। उधर चीन के कुछ रोबोटों ने लद्दाख में घुसने की कोशिश की। भारत के रोबोटों ने उनकी बहुत बुरी तरह से ठुकाई करके उनके सर धड़ से अलग कर दिए। तरह की खबरें आज से 15-20 साल बाद आएंगी। हंसिए मत, यही होगा। शी जिनपिंग और चाइना दोनों के दोनों सिनोनिमस हो चुके हैं। अब एक आदमी बराबर चाइना, और हम ये कह सकते हैं कि यहां से चाइना का पतन होगा। जब भी कोई एक आदमी खुद को राष्ट्र बताने लगता है, उस इंसान का भी पतन निश्चित है और उस राष्ट्र का भी शॉर्ट टर्म में पतन निश्चित होता है। ये डेंग शाओपिंग कह के गए थे। समझ में आया आपको? तो इसी के साथ आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं प्यारे दोस्तों। कल शाम आपसे फिर भेंट भेंट करेंगे। हंड्रेड में से सेशन की मार्किंग करना कंपलसरी है। फटाफट हंड्रेड में से आज के सेशन की मार्किंग कर दो। नीचे लिंक है, उस पेज पे जाके PDF डाउनलोड कर लो, मेरे Powerpack Course की जानकारी लो, आज के आज Enrol कर लो। उसमें मेरा एक आंसर राइटिंग का कोर्स तीन दिसंबर से और आ रहा है। Third December I am launching an answer writing course for civil services. Bharat का बेस्ट कोर्स होगा, उसमें भी आप जरूर आइएगा अगर आंसर राइटिंग और एसेज में आपको दिक्कत आती है। नमस्कार, जय हिंद।